हलो स्टुदेंट्स, हाव आड यू बेटा, फाइन, सो तुदेग, आएम गोइंग टो स्टाइट प्रेपरेशन ओफ एमाइन्स, ठीक है, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक में आपसे डिस्कॉस करना चाहता हूँ, एक्चुली मैं ये एंसी आईटी में नहीं है, इस फिलिपिंग ओफ अमोनिया और एमाइन्स, ठीक है, ये फिलिपिंग क्या होता है, फिलिपिंग, देखो, चरह याद करो, अमोनिया का स्ट्रक्चर या एमाइन का स्ट्रक्चर याद क्या था, मानलो ये आर वन था, आर टू लगा है, और ये आर थ्री लगा है, और यह SP3 ठीक है, यह कैसा है बता है इसको थोड़ा सा ऐसे टर्ण करो तो आपने अम्ब्रेला देखा है अम्ब्रेला, उबपर एक डंडा निकला रहता है और ऐसे फैला रहता है ठीक है, कभी कभी क्या होता है वो अम्ब्रेला जब तेज तुफान चलता है और आप ऐसे चल रहे हो छत्री लेकर, ठीक है, आप ऐसे चल रहे हो, क्या होता है, जब तेज तुफान चल रहा है, वो ऐसे पीछे की तरफ खीचता है तुफान उसको छत्री को, और छत्री कभी-कभी सीधी होती है पहले, और फिर उपर की तरफ खुल जाती है, है ना, होता एंब्रेला इंवर्जन नीचे से ऊपर की तरफ खुल गया एंब्रेला इंवर्जन अमोनिया का मॉलीक्यूल या एमाइन का मॉलीक्यूल भी कभी-कभी ऐसा करता है यह देखो चाते जैसा ही है इसको जरा ऐसे चेंज कर दो है ना r1, r2 and r3 ठीक है और उपर यह लगा है आपने इसको कहीं से थोड़ी सी थोड़ी सी एनरजी चाहिए बिलकुल थोड़ी थोड़ी सी एनरजी मिली तो यह इतना फास्ट इंवर्जन करता है इतना फास्ट करता है बेटा 2.3 into 10 raise to 10 per second ये बेटा इतना rate है इसका है ना invert करने का होता क्या है अभी यहाँ पे इसका hybridization SP3 ये पहले थोड़ा सा trigonal planer जैसे ship बनाता है अभी देखो ये कैसा है ये bonds कुछ ऐसे है R1 ठीक है R2 ले लो ये रहा और ये रहा R3 कुछ इस तरीके से arranged है ठीक है देख रहा है साफ साफ अभी क्या होगा और उपर loan pair है होता क्या है ये ऐसे बाहर की तरफ खुलता है एक ही plane में आ जाते है सब एक ही plane में आए तो ऐसे पीछे की तरफ चले जाएंगे trigonal planer safe बना लेंगे तीन bond है तो कौन सी बनाएंगे trigonal planer ठीक है कुछ इस तरीके से बना लेंगे ऐसे एक bond इदर एक bond इदर और एक bond इदर plane में आए तो वो कौन सी stage है जब umbrella सीधा हो रहा है वो बहुत कम देर के लिए होता है है ना तो trigonal planer safe कैसी होगी nitrogen को यहां रख दो एक R1 उपर चला गया R2 यहां आ गया R3 यहां आ गया और loan pair कहीं भी रहेगा loan pair को safe में count नहीं करते है आप जानते हो ठीक है यह एकदम intermediate state अब इदर trigonal planer trigonal planer फिर क्या होता है exact यह bond उपर की तरफ खुलते है loan pair नीचे आ जाता है यह बहुत fast होता है कितना fast होता है इसका rate मैंने लिखा आपके सामने exact digit लिखिया 2.3 into 10 raise to 10 per second इससे आपको एक चीज और पता चलती है यह जो rate है umbrella inversion का यह कौन से order reaction है first order कैसे पता चल रहा है unit से per second unit आ रही है याद रखना बिटा है यह सब चीज practical questions है फिर बोलो के sir मेरे को तो rate दिया था umbrella inversion में kinetics कहां से गुजगई है ना सब चीजें एक दूसरे से linked है लेकिन आपको link करना आना चाहिए ठीक है अब क्या होगा यह bond super की तरफ हो जाएंगे that is r1 यहां आ गया nitrogen lone pair आ गया नीचे उससे comparison कर रहा हूँ r2 इधर और r3 इधर ठीक है फिर से क्या hybridization बन गया sp3 यहां पे कैसा behave करेगा यह trigonal planar मतलब थोड़ा सा sp2 जैसा behave कर रहा होगा लेकिन main flipping first यह first और third structure के बीच में हो रही है first और third structure के बीच में हो रही है इसको बोलते है flipping of amine flipping of amine समझ में आ गया that is umbrella inversion से हम इसका comparison करते हैं इससे फर्क क्या पड़ेगा अब देखो अगर एक amine का molecule configuration देता है r कौन सा r that is rectus clockwise तो दूसरा amine का molecule जो इसके just opposite है exact इसकी mirror image है कैसे mirror image है इस molecule को बेटा यहां से उठाओ यहां से उठाओ और यहां रख के देखो ठीक है मैं उस molecule को उठा रहा हूँ ठीक है तो मैं यहां पे एक line खीज देता हूँ ठीक है यह सब हटा रहा हूँ थोड़ा सा जगे रहेगी R वगेरा भी बता दूँगा दुबारा लेकिन मुझे पहले वो molecule बनाने दो तो ज़्यादा समझ में आएगा देखो वो nitrogen black marker से ही बनाता हूँ वो रहा nitrogen उस पे नीचे की तरफ लगाए lone pair उपर यहां लगाए R1 यहां लगाए R2 और यहां लगाए R3 अब ज़रा ठीक से देखो यह पहला structure है और वो third structure है मैंने उसको उठा के यहां रख दिया यह दोनों एक दूसरे की exact mirror image है exact क्या है? mirror image है मतलब एक और exact mirror image है फिर mirror image चेक कर ली ज़रा चेक करो क्या यह इसके उपर superimpose होगी? उपर वाली को उठाओ यहां पे लेकिया आता हूँ नहीं होगी loan pair इस वाले bond पे आ रहा है R यहां आ रहा है superimpose नहीं होगी superimpose का मतलब होता है exact बिलकुल fit हो जाना उसके उपर नहीं हो रहे हैं यह ना fit कुछ bonds extra निकलेंगे ठीक है? तो non superimposeable mirror image relations हो गया अनके बीच में non superimposeable mirror image relations हो गया और इनको क्या बोलते थे? क्या बोलते थे? NNCOMERS बोलते थे वेटा NNCOMERS बोलते थे ठीक है? और तुम्हें पता है NNCOMERS कैसे होते हैं? अगर एक NNCOMER मतलब एक structure अगर light को clockwise गुमा रहा होगा तो दूसरा optical isomer जो उसका NNCOMER है वो light को exact opposite direction में गुमा रहा होगा और यही molecule कभी ऐसे रहता है? कभी ऐसे रहता है दूसरा molecule नहीं बनाया है मैंने कि तुम समझो कहीं और से लाया हूँए molecule नहीं इसी ने flipping की है न इसी का यह nature है कभी ऐसा कभी ऐसा कभी ऐसा कभी ऐसा तो कभी तो यह क्या कर रहा होगा? light को clockwise गुमा रहा होगा that is rectus clockwise rotation दे रहा होगा plane polarized light को और कभी दे रहा होगा sinister that is anti-clockwise anti-clockwise ठीक है? तो anti-clockwise और clockwise अब एक साथ देगा सर जब compound light को rotate करता है किसी एक direction में तो वो optical active होता है लेकिन जब एक ही compound दो form में exist करके 50% R देता है और 50% S देता है तो दोनों एक दूसरे को काटके उसकी optical activity को खत्म कर देते हैं तो यह aminds जो होते हैं वो कैसे होंगे बेटा optical inactive होंगे nature के अंदर optical inactive होंगे क्यों होंगे due to its flipping nature due to its flipping nature and we could compare this flipping nature with umbrella inversion we could compare this flipping nature with umbrella inversion ठीक है यह जो मैंने discussion किया है flipping का board के लिए बिलकुल applicable नहीं है साब सब बता रहा हूं board वाले students को बिलकुल applicable नहीं है competition के लिए जरूरी है ठीक है इसलिए के वर डिसकस किया है बाकी मैं preparation of a mind सब स्टार्ट करता हूं preparation of a mind पता नहीं बिटा तुम लोगों को मेरा पढ़ाया समझ में आता भी है कि नहीं पहली preparation देखो बिटा by reduction of nitro compounds या nitro group क्या होता है nitro group? NO2 यही तो होता है इसका reduction कर दो NH2 बन जाएगा माइन्स बनाना है मतलब हमें NH2 functional group चाहिए simple सा logic है अब देखो RNO2 ठीक है इसको क्या बनाना है? RNH2 बनाना है reduction किसकी presence में होगा? दो-तीन तरीके बता रहा हूं मैं आपको देखो पहला यह उपर वाले arrow पे लिख दे रहा हूं इसमें मैं language नहीं लिखा रहा हूं आपको ऐसे याद रखना है ठीक है? language से फाइदा क्या है? language के जो एक-दो point है हूं मैं आपको बता दूँ जरूरी है बाकी फाइदा क्या है बाकी तो तो मैं reagent reaction याद होनी चाहिए simple एक तो है कि आप H2 hydrogen gas pass कर दो किसकी presence में? या तो palladium metal ले लो और pt ले लो और rainy nickel ले लो rainy nickel का मतलब है थोड़ा सा crushed form में होगा nickel ठीक है? इन में से कोई भी एक metal ले लो hydrogen gas pass कर दो nitro group किसमे convert हो जाएगा? NH2 में convert हो जाएगा दूसरा क्या है बिटा? second logic है जब हमें convert करना हो तो हम second method यूज़ करते हैं कोई भी active metal ले ले लेते हैं active metal कौन है? जैसे SN हो गया और iron हो गया और zinc हो गया इन तीनों में से कोई भी इन तीनों में से कोई भी metal किसकी presence में लेना है? साथ में इनके HCL लेना है आपको इन तीनों में से कोई भी और साथ में क्या लेना है? HCL लेना है ठीक है? और RNO2 किस में convert हो जाएगा? RNO2 बिटा किस में convert हो जाएगा? R NH2 में convert हो जाएगा second method ये हो गया अच्छा इन दौनों में convenient method ये नीचे वाला होता है ठीक है? convenient method कौन सा है? नीचे वाला होता है आप यहाँ पे पहला H2PD, PT, NI मैंसे कोई भी metal hydrogen gas pass कर सकते हो इनकी presence में NO2 के उपर ठीक है? देखो होता क्या है? nickel का surface लेलो या palladium का ये metal का surface है मैं साफ साफ क्या रहा हूँ इन तीनों में से कोई भी metal surface होगा ठीक है? हम RNO2 group को यहाँ पर लगा के रखते हैं ऐसे NO2 यहाँ लगा रहता है hydrogen gas आती है ऐसे इस पर attack करती है एक bond तोड़ती है फिर दूसरा attack करता है इस तरीके से मतलब ये जो है metal जो लेते हैं ना मिया यह क्या surface प्रोवाइड करता है RNO2 को और H2 को reaction करने के लिए तो यह PD, PT, NI क्या होगा catalyst का काम करेंगे यह metals क्या है यह metal का surface किसका काम करता है catalyst का अगर यह surface प्रोवाइड ना करें तो यह reaction ही नहीं होगी hydrogen इस पर आ कि कैसे attach हो जाएगा इसलिए हम तीनों में से कोई भी metal लगाते है PD, PT या rainy nickel ठीक है और दूसरा method SN और FE और ZN HCL इसकी presence में भी यह reduction हो सकता है active metal ले लो hydrochloric acid की presence में अच्छा इन तीनों में से इन तीनों में से जो iron है बिटा iron के जो scrap होते हैं reduction in presence of in presence of iron scrap with HCL is preferred यह हम prefer करते हैं क्यों prefer करते हैं ठीक है बिटा क्यों prefer करते हैं preferred because because यहां से होगा यह कि Fe जब HCL के साथ यहां पर पहले reaction कर लेंगे यह दोनों आपस में और FeCl2 form करते हैं और FeCl2 को जब आप hydrolyze करोगे H2 से reaction कराओगे तो यहां से फिर से आपको HCL मिल जाएगा HCL क्या फिर से यहां से regain हो जाता है तो इसी HCL को फिर से आप iron के साथ reaction करवा सकते हो तो हमें क्या बहुत कम HCL लेना पड़ेगा और किसी metal है न ऐसे एने जैसे tin हुआ zinc हुआ उनके case में ऐसा नहीं होगा किवल iron के case में ऐसा होगा तो हमें क्या बार-बार वो ही HCL मिलता रहेगा तो हमें reaction start करने के लिए थोड़े से HCL की ज़रूरत पड़ेगी और हम हमेशा कोई भी chemical reaction करवाने के लिए क्या करते है बटा हम हमेशा वो method prefer करते है जहाँ पे हमारी input cost कम आ रही हो simple सा logic है मैं वो धंदा करूँँगा जहाँ पे मुझे minimum input में maximum output मिले तो वही यहाँ पे होता है यह इसलिए हम क्या करते है iron metal select करते है क्योंकि जो FECL to form होगा वो hydrolyze होके क्या करता है फिर से HCL बना देता है HCL reproduce करता है यहाँ से और HCL को हम फिर से यहाँ use कर सकते है तो वही मैं लिख रहा हूँ reduction in presence of iron scrap with HCL is preferred because because FECL to formed FECL to formed FECL to formed is hydrolyzed hydrolyzed to get to get HCL to get HCL which can be used which can be used again which can be used again for the reduction for the reduction बात समझ में आ गई बिटा for the reduction कोई दिक्कत कोई दिक्कत हो तो बता हो नहीं है न हम इसको वापस यूज करेंगे तो इससे क्या होगा मुहारा it reduces the cost of reaction cost of reaction that is we require we require less amount we require less amount of HCL to initiate the reaction to initiate the reaction क्या बात समझ में आ रहे है बिटा ठीक है तो ये था reduction of nitro group दो तरीके से हम कर सकते हैं clear समझ में आ गया next method discuss करें चलो second method है बिटा ammonolysis ठीक है ammonolysis of alkyl halides इसको बिटा ये जो reaction है particularly Hoffman ने actually मैं दे थी तो इसको कहीं कहीं Hoffman's ammonolysis भी लिखते हैं ये याद रखना Hoffman's ammonolysis भी लिखते हैं confused नहीं होना है बात एक ही है ठीक है इसके अंदर क्या होता है बिटा आप कोई भी ये दो तरीके के amine की preparation कर सकती है ये जो method है इससे हम दो तरीके के amines बना सकते हैं एक तो aliphatic amine बना सकते हैं aliphatic amine ठीक है एंड बिटा benzyl amine बना सकते है benzyl amine बना सकते है सर ये aliphatic amine तो हमारी समझ में आता है RNH2, RNHR ठीक है मतलब primary, secondary, tertiary वाले हो गए benzyl amine इससे benzyl group बोलते हैं बिटा benzyne ring पे CH2 लगाऊ ना इससे benzyl group बोलते हैं इस पे NH2 लगा दो तो ये बन गया benzyl amine तो इस तरीके की amines एक aliphatic amine और benzyl amine की preparation आप इस method से कर सकते हो ठीक है कैसे कर सकते हो वो हम एक एक करके अब discuss आपके साथ कर लेते हैं लेकिन ये सबसे पहला point है ठीक है ये आपको याद रखना है बाकी की amines aromatic हम इससे नहीं बना पाएंगे क्यों नहीं बना पाएंगे आपके अभी सब सामने आ जाता है देखो इसमें होता ये है बिटा की कोई भी alkyl halide लेते हैं ठीक है और इसकी reaction करवाते हैं किससे बिटा ammonia से किससे करवाते हैं ammonia से NS3 से ठीक है 373 kelvin पे 373 k and ये reaction होगी एकदम sealed tube के अंदर pack होगी वो tube ठीक है मैं आपको सब कुछ यहीं लिख दे रहा हूँ हर बार arrow पे sealed tube नहीं लिखोंगा लेकिन आपको समझ जाना एकदम closed packed vessel होगा उसके अंदर 373 kelvin temperature में maintain करेंगे 373 kelvin का मतलब होगी है 100 degree celsius इसका मतलब क्या होगी है 100 degree celsius ठीक है यहां से ammonia क्या करता है R पे attack करता है और X यहां से निकलता है तो मतलब ये reaction कौन सी हो रही है nucleophilic nucleophilic substitution of ammonia of ammonia sorry nucleophilic substitution nucleophilic substitution of alkyl halide alkyl halide by ammonia by ammonia कौन है nucleophile कौन बन रहा है यहां ammonia बन रहा है तो होता क्या है यहां पे R NH H H पे क्या लगा है 3 hydrogen लगे है ठीक है और इसी से आके ये nitrogen ने कितने bond बना ली है चार बना ली मतलब इस पे positive 4 जा गया तो RN इस तरी positive और यहां पे इसी के पास X negative भी यहीं इसके पास ही बिटा घूमता रहेगा ठीक है तो यह क्या बन गया यह क्या बन गया ammonium salt बन गया है देखो ठीक से है ना N पे जब चार bond बने हो nitrogen ने जब चार bond बना रखिया हो उपर positive 4 जो तो इसे बोलते ammonium इसे क्या बोलते है बिटा ammonium ठीक है तो यहाँ पे यह क्या बन गया ammonium salt बन गया ammonium alkyl halide ठीक है फिर से यह क्या करता है यही तूट के NH3 की presence में क्या दे देता है R NH2 दे देता है ठीक है और यहाँ से यह पूरा निकल जाता है ठीक है यह पूरा निकल जाता है इसमें से एक hydrogen इसके साथ attach हो जाएगा और NH2 R पे जाके लग जाता है तो यहाँ से यह चीज़े निकलती है NH4 positive और X negative ठीक है ammonium halide निकल जाएगा ammonium halide निकला बिटा और amine बन गया 1 degree amine ठीक है तो मैं नीचे sentence को अब complete कर सकता हूँ क्या nucleophilic substitution of alkyl halide by ammonia prepares prepares क्या बना रहा है ammonium salt ammonium salt of alkyl halide alkyl halide and and this reaction this reaction is called is called ammonolysis ammonolysis name reaction आगे जी important ammonolysis simple सी है क्या किया है NH3 ने R पे attack किया X negative निकला तो R NH3 फिर N ने क्या किया Charbon बना लिए इसलिए positive charge आ गया तो X negative उसी के पास रहेगा तो ammonium salt बनेगा किसका है alkyl halide का इसमें फिर से ammonia अगर attack करता है तो यह यहां से 1 degree amine बन जा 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 है और ammonium halide अलगट जाता है अच्छा यह reaction क्या है ना ऐसा नहीं है कि आप इस reaction को यहीं control कर लोगए यह reaction यहां पर उखती नहीं है अभी क्यूं क्यूं नहीं रुखती है क्यूंकि अभी nitrogen के पास फिर से lone pair of electron है तो एक और alkyl halide के साथ यह reaction कर सकता है तो R X फिर से यह reaction कर देता है ठीक है होता क्या बटा यह जो R N H 2 form हुआ है R N H 2 जो यह form हुआ है यह क्या 1 degree amine यह 1 degree amine से आप अभी और R X को R X की reaction करवा सकते हो और देखो क्या form होगा यहां पर फिर से यह इस पर attack करेगा X negative निकलेगा यहां फिर से क्या बनेगा R 2 N H 2 positive X negative बनेगा फिर ammonia की presence में यह आगे क्या देदेगा R 2 N H देदेगा secondary amine बन गया ठीक है फिर यह reaction अभी यहां नहीं रुकेगी मतलब यहां पर क्या है आपको mixture मिलेगा 1 degree amine साथ मैं 2 degree amine भी मिलेगा अगर reaction controllable नहीं है ठीक है फिर क्या हो सकता है सर फिर से यह तो ऐसे हमोन उससे R X से reaction कर जाएगी एक और alcohol chloride आजाएगा हाँ फिर से R उससे reaction करती है यह कब तक reaction करती रहेगी जब तक यह R 3 N that is 3 degree amine बन गया अब 20 के पास loan pair of electron है side product अब नहीं लिख रहा हूं में तो यह फिर से reaction कर सकता है R X से हाँ फिर से कर सकता है फिर से करेगा R आ गया X negative निकल गया तो R 4 N positive आ गया अब यह attack नहीं कर पाएगा nitrogen क्यूँ? क्यूंकि 4 L का L ग्रोप अटेच है nitrogen ने चार bond बना रखे अपने सब electrons तो दे दिये खुद के पास positive charge है खुद के पास जब electron नहीं है तो अब nucleophilic attack कहां से करेगा Alkyl Alight के उपर तो यह यहां आके bitter रुखता है यहां पे आके It stops here यह reaction यहां आके रुखती है तो इस reaction का एक disadvantage आपको board पे ही दिख रहा होगा कि यह जो Ammonolysis वाला method है इससे हमें क्या मिलता है It yields It yields It yields Ammonolysis yields Mixture of Amines Mixture of Amines Mixture मिलता है बिटा है ना आपको देख रहा है One degree मिला फिर से lone pair of electron है फिर से एक और Alkyl Alight से react कर सकता है Two degree बनाएगा फिर react करेगा Three degree बनाएगा फिर react करेगा जब जा कि Ammonium Salt of Alkyl Alight बनाएगा ठीक है Ammonium Salt of Alkyl Simple तो यहाँ पे क्या Mixture of Amines मिलता है यही इसका disadvantage है केवल एक नहीं दे रहा है चारों साथ में दे रहा है चारों का मुझे कुछ करना थोड़े है तो फिर सर मान लो मुझे One degree Amine चाहिए तो मैं क्या करूँगा फिर मुझे क्या है Extra process डालनी पड़ेंगी मैं यहाँ से One degree Amine के लिए इस Mixture यह जो Mixture बन रहा है न तीनों का One degree Amine, Two degree Amine सब एक साथ बन रही होंगी एक वीकर के अंदर One degree प्लस Two degree प्लस Three degree प्लस Three degree तक जाएगा प्लस Four degree भी हो गई वो क्या है यह क्या है Four degree Amine है ना मैंने आपको बताया था यह क्या Four degree Amine इसमें इससे मेरे को क्या करना है खाली One degree चाहिए तो मैं क्या करूँगा फिर इससे Reaction कराऊँगा NaOH की स्ट्रॉंग बेस की तब जाके मुझे आर एनेस्टू मिलेगा तो एक लंबी प्रोसेस हो जाती है फिर मैं क्या करूँगा इस मिक्स्चर से आर एनेस्ट्री पॉजिटिव एक से एने ओ एच की रियक्शन कराऊँगा बेटा तब जाके मुझे क्या मिलता है आर एनेस्टू मिलता है समझ में आ रहा है आपके तब जाके मुझे क्या मिलता है इस तरीके से मैं वन डिग्री एमाइन को आईसोलेट कर सकता हूँ ठीक है बाए इट येल्ड्स मिक्स्चर ओफ एमाइन एंड एंड वी कुड वी कुड आईसोलेट वी कुड आईसोलेट वन डिग्री एमाइन बाए रियक्टिंग बाए रियक्टिंग इट विद इस्ट्रॉंग बेस इस्ट्रॉंग बेस देट इस एने ओएच लिया है मैंने यापे सोडियम हाइड्रॉक्साइड समझ में आ रहा है तो कुछ इस तरीक है कि एक लंबी सी प्रोसेस चलेगी बेटा अच्छा इसमें एक पॉइंट आता है दो में इंपोर्टेंट पॉइंट है अब इसके अंदर ये तो जनरल आपके समझ में आ गया इससे आप यहाँ पे आप क्या कर सकते हो आ आर एकस जो आपने लिआ है आप यहाँ पे बेंजीन की बेंजीन पे सीेच टू ग्रूप लगाके भी ले सकते हो तो आपको सी ऐसा हेलाइड लेना पड़ेगा एराइल हेलाइड ठीक है बेंजीन के ऊपर एक्स लगा हो और इस पर मुझे अमोनिया की रियक्षन करवानी पड़ेगी न्यूकलियोफिलिक अटेक्ट करेगा यहां से एक्स निकलेगा यह तो होता ही नहीं है नूकलियोफिलिक सुटेगा नहीं क्यों अब समझ में रहा होगा एराइल हेलाइड नूकलियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं देते हैं इसलिए हम यहां से एरोमेटिक एमाइन नहीं बना पाएंगे याद रखना तो फिर एरोमेटिक एमाइन बनाने के लिए कौन सा मैथड इनका एनो टू ग्रूप इंट्रड्यूस हो जाएगा ना किसकी प्रिजेंस में अभी सीखा है एक मिनट इसलिए एक मिनट पहली तो सीखा है इसलिए इससे पहले वाला मेथड इससे जादा यूसफुल हो जाता है अमॉनिया की डियक्सिन होगी नची पोईंट है इसका दूसरा आता है पटर रियक्टिविटी ओर थोड़ा सा मैं साफ कर रहा हूं मुझे space चाहिए दूसरा आता है बिटा reactivity order of alkyl halide alkyl halide towards towards nucleophilic substitution nucleophilic substitution of ammonia बताओ आप ही बताओ चलो कैसे होगा simple सा logic alkyl halide मतलब ri और rbr इनमें comparison करना है आपको rcl कौन attack कर रहा है ammonia आके attack कर रहा है जिन nucleophile बनके ये वाला bond तूटेगा ये वाला bond तूटता है ये वाला ये वाला जिसका ये bond weak होगा उसकी reactivity high होगी अब आप बताओ मुझे ये strong होता है rcl bond मतलब ccl bond r का मतलब ccl bond strong होता है cbr bond strong होता है c i bond strong होता है sir सबसे strong ये वाला bond होता है क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोनों का size इतना difference होगा cl थोड़ा बढ़ा होगा यहाँ क्या है carbon तो उतना ही है जितना वहाँ था लेकिन b r थोड़ा और बढ़ा हो गया यहाँ पे क्या है carbon उतना ही है लेकिन आई और भी बड़ा हो गया तो bond length कहां increase कर रही है बताओ बिटा bond length सबसे कम कहा है यहां पे है तो जहां bond length कम होती है उस bond की strength जादा होती है जहां bond length थोड़ी बड़ी तो bond strength थोड़ी घटी जहां bond length सबसे जादा बड़ी वहाँ पे bond strength सबसे कम होगी और bond आराम से break होगा तो reactivity order of Rx alkyl hyalide toward nucleophilic substitution of ammonia क्या होगा सबसे ज़्यादा reactive यह होगा क्योंकि CI का bond सबसे weak है क्यों क्योंकि सबसे ज़्यादा bond length है then CBR then यह समझ में आ गया उपर देखोगे तो RI, RBR और RC एक यह point आपको याद रखना है ठीक है तो यह दो method हो गए इस video में इतना ही काफी है फिर बाकी के methods हम next video में discuss करते हैं अच्छे से पढ़ते रहे हैं and thank you for watching my videos